ऐसे सॉफ्ट rose gulkand rasgulla आपने अभी तक बना करके नहीं खाया होगा। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। आज हम इसे बिना चीनी के बनाएंगे। रेसिपी पसंद आई तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। तो चलिए फटाफट इसे बना लेते हैं। rasgulla बनाने के लिए हम सबसे पहले दूध से छेना बनाएंगे। आधा कप गुनगुना पानी और आधा चम्मच नींबू सत Citric powder लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप लेमन जूस में पानी को मिक्स कर भी ले सकते हैं। एक लीटर कच्चा दूध लेंगे। आप काउ मिल्क या Tond milk जो आपके पास है वो ले सकते हैं। इसमें एक उबाल आने देंगे। इसे बीच बीच में चलाते हुए उबालेंगे। दूध में एक उबाल आ गया है। अब हम गैस फ्लेम को बंद कर देंगे। दो मिनट इसे ठंडा कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके सिट्रिक वाला पानी डाल करके छेना बनाएंगे। इस प्रोसेस को हम रिपीट करते रहेंगे जब तक कि दूध का छेना और पानी ना बन जाए। दूध अच्छे से फट चुका है। पानी का कलर चेंज हो गया, लाइट येलो जैसा हो गया है। बचे हुए सिट्रिक वाटर को नहीं डालेंगे, नहीं तो छेना हार्ड हो जाएगा। इसमें थोड़ा ठंडा पानी डाल देंगे ताकि छेने का कुक होने का प्रोसेस रुक जाए। पाँच मिनट छेने को पानी में रहने देंगे ताकि छेना अच्छे से बाइंड हो जाए। छेना को सूती कपड़े मसलिन क्लॉथ पर डाल देंगे। छेना पर पानी डाल करके अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे ताकि नींबू सत की खटास निकल जाए। छेना खट्टा होगा तो रसगुल्ले बिल्कुल भी टेस्टी नहीं बनेंगे। अब हम इसकी पोटली बना करके अच्छी तरह से पानी को निकाल देंगे। पानी को बहुत ज़्यादा भी नहीं निकालना है कि छेना एकदम ड्राई हो जाए। छेना हल्का मॉइस्ट होना चाहिए। इस पानी को दाल, सब्जी और डो लगाने में यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी हेल्दी है। छेना पोटली को पाँच मिनट ग्लास पे इस तरह से रख देंगे ताकि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। छेना हल्का गर्म होना चाहिए, नहीं तो अच्छे से बाइंड नहीं होगा और rasgulla बॉल्स नहीं बनेगी। rasgulla में स्टफ़ करने के लिए हम स्मॉल साइज़ में गुलकंद बॉल्स बना करके तैयार कर लेंगे। छेना से पानी अच्छी तरह से निकल चुका है। छेना हल्का गर्म है। छेना ड्राई लग रहा है तो थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। अब हम इसमें कुछ ड्रॉप्स Pink colour की मिक्स करेंगे। आपके पास Pink colour और Rose essence नहीं है तो आप इसमें रोज़ syrup डालकर भी बना सकते हैं। इसमें दाना नहीं रहना चाहिए और इसे ओवर नीट भी नहीं करेंगे कि घी निकल आए। दो तीन मिनट में ये एकदम सॉफ्ट हो गया है। इस डो से एक बॉल बना करके चेक करेंगे। बॉल बिल्कुल भी फटनी नहीं चाहिए, कहीं से भी क्रैक्स नहीं आने चाहिए। बॉल फट रही है तो थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करेंगे। पानी को मिक्स करके कुछ सेकंड और मैश कर लेंगे। इन्हें इक्वल पोर्शन में डिवाइड कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप जिस भी साइज़ में rasgulla बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। आठ रसगुल्ले बनाएंगे तो काफ़ी बड़े साइज़ में बनेंगे और बारह रसगुल्ले बनाएंगे तो मीडियम साइज़ में बनेंगे। छेने का एक पोर्शन लेंगे और इसे फ्लैट करेंगे। फिर इसके सेंटर में हम गुलकंद बॉल को रखेंगे और फोल्ड करके राउंड बॉल बना लेंगे। इसमें कोई भी क्रैक्स नहीं होने चाहिए। क्रैक्स होंगे तो Sugar syrup में डालते ही rasgulla बॉल्स फट जाएगी।
हमने सभी rasgulla बॉल्स को बना करके तैयार कर लिया है। चलिए अब हम इसके लिए सिरप तैयार कर लेते हैं। आज हम rasgulla को बिना चीनी के बनाएंगे। ये धागे वाली मिश्री है जो कि हेल्दी होती है। इसे बिना केमिकल और प्रोसेस के बनाया जाता है। हम 250 ग्राम मिश्री लेंगे और इन्हें स्टोन ग्राइंडर में डाल करके हल्का क्रश कर लेंगे। हमने मिश्री को क्रश करके तैयार कर लिया है। अब हम इसमें से धागों को अलग कर देंगे। मिक्सी ग्राइंडर में क्रश की हुई मिश्री को डाल देंगे और इसे ग्राइंड करके पाउडर बना लेंगे। कुकर में पाँच कप पानी डालेंगे और एक कप पानी को बाद में डालेंगे। ग्राइंड की हुई मिश्री को डाल देंगे। इस पानी में अच्छे से उबाल आने देंगे। पानी में काफ़ी अच्छा उबाल आ गया है। अब हम एक एक करके rasgulla बॉल्स को डाल देंगे ताकि पानी का टेम्परेचर एकदम से डाउन ना हो। इसे कवर करके पाँच मिनट हाई फ्लेम पर पकाएंगे। रसगुल्लों को पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम एक कप पानी लेंगे। इसे पाँच मिनट, सात मिनट, नौ मिनट और बारह मिनट होने पर थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे ताकि सिरप पतला ही रहे। सिरप जितना ज़्यादा गाढ़ा होगा रसगुल्ले उतने ही ज़्यादा हार्ड बनेंगे। मैं पानी में कलर डालना भूल गई थी, कुछ ड्रॉप्स रेड कलर की डालेंगे। आपके पास रेड कलर नहीं है तो आप रोज़ सिरप भी डाल सकते हैं। इसे बनते हुए बारह मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं ये साइज़ में फूल करके डबल हो गए हैं। अब हम गैस फ्लेम को बंद कर देंगे और इन्हें ठंडे पानी में डाल देंगे। आप देख सकते हैं एक भी rasgulla नहीं फटा है। अब हम रसगुल्लों को ठंडे पानी में डाल देंगे ताकि इनकी शेप ख़राब नहीं होगी। यदि आपको rasgulla ज़्यादा मीठा पसंद है तो सिरप को गाढ़ा कर लेंगे और आप ज़्यादा मीठा लाइक नहीं करते हैं तो सिरप को ठंडा करके वापस rasgulla को इसी सिरप में ट्रांसफ़र कर लेंगे। मैंने सिरप को ठंडा कर लिया है। अब हम कुछ ड्रॉप्स Rose essence के डाल करके मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, आपके पास Rose essence नहीं है तो आप रोज़ सिरप भी डाल सकते हैं। मैंने सिरप को बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं किया है। सिरप गाढ़ा होगा तो रसगुल्ले ज़्यादा मीठे होकर के टाइट हो जाते हैं। मुझे तो सॉफ्ट रसगुल्ले ही पसंद है। अब हम रसगुल्लों को सिरप में डाल करके ठंडा कर लेंगे। ठंडे ठंडे रसगुल्ले तैयार हो गए हैं। अब हम रसगुल्लों को सर्व करेंगे और रोज़ पेटल से गार्निश करेंगे। rasgulla बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। रसगुल्ले में बहुत अच्छे से जाली बनी है। मुझे उम्मीद है आपको रसगुल्ले की वीडियो पसंद आई होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें। Thanks for watching my video.